किसान भाइयों, अभी बरसात का मौसम चल रहा है। आज है 24 जुलाई 2024। किसान भाइयों, जुलाई का महीना बरसाती मक्का के लिए बहुत ही उपयुक्त समय होता है। मक्का एक प्रमुख खाद्य फसल है जो मोटे अनाजों की श्रेणी में आता है। इसे कई प्रकार से खाने में प्रयोग किया जाता है और मक्का की मांग पूरे साल भर बनी रहती है। किसान भाइयों, भारत के संपूर्ण मैदानी एवं सभी पहाड़ी क्षेत्रों में सफलतापूर्वक मक्का को उगाया जाता है। मक्का को किसान भाई किसी भी महीने में पूरे साल भर बुआई कर सकते हैं। आज किसान भाइयों, इस वीडियो में जानने को मिलेगा मक्का के बारे में खेत की तैयारी कैसे करें, बुआई का सही समय एवं लाइन से लाइन और पौधों से पौधे की दूरी क्या रखनी चाहिए, कौन सी किस्म की बुआई करें, बीज की मात्रा क्या होनी चाहिए, बुआई का तरीका, खाद एवं उर्वरक की मात्रा, मक्के में लगने वाले कीट एवं रोग तथा उसके उपचार की सभी जानकारी किसान भाइयों आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। इसलिए आप वीडियो को पूरी देखिएगा। यदि आप pankaj_ki_kisan_pathshala पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मक्का का परिचय। पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा मक्का की ही खेती होती है। मक्का का उपयोग किसान भाइयों हम लोग रोटी के रूप में, भुट्टे सेक कर, भुट्टे को उबाल कर, पॉपकॉर्न यानी लैया के रूप में हम लोग मक्के का उपयोग करते हैं। और इसका सबसे ज़्यादा उपयोग किसान भाइयों लगभग पैंसठ परसेंट मक्का मुर्गी दाना एवं पशु आहार के रूप में प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा भी मक्के का बहुत प्रकार से खाने में उपयोग किया जाता है, जिससे मक्का की मांग पूरे साल किसान भाइयों बनी रहती है। जलवायु एवं भूमि। मक्का उष्ण एवं आर्द्र जलवायु की फसल है। किसान भाइयों, इसे आप सभी प्रकार की मिट्टी में लगा सकते हैं जहां पर पानी का अच्छा निकास हो, यानी पानी निकलने का जहां पे अच्छा रास्ता हो। खेत की तैयारी। खेत की तैयारी के लिए बरसात का पहला पानी गिरने के बाद यानी जून के माह में गहरी जुताई करने के बाद खेत में पाटा लगा देना चाहिए। किसान भाइयों, यदि आपके पास गोबर की खाद उपलब्ध है तो पूर्ण रूप से सड़ी हुई गोबर की खाद का ही प्रयोग करना चाहिए और इसे जुताई के शुरुआत में ही डाल देना चाहिए, यानी कि मक्का की बुआई से 15-20 दिन पहले आप सड़ी हुई गोबर की खाद को अपने खेत में डालकर बढ़िया से जुताई करवा दें। उसके बाद मिट्टी को भुरभुरी करने के लिए रोटावेटर से जुताई कर देनी चाहिए।
बुआई का सही समय। मक्का की बुआई साल में रबी, खरीफ और जायद में की जाती है। वैसे आप मक्का की बुआई कभी भी कर सकते हैं। रबी, खरीफ और जायद का सही समय क्या है, पहले आपको इसके बारे में किसान भाइयों जान लेना चाहिए। रबी यानी ठंड की शुरुआत, अक्टूबर और नवंबर का महीना। खरीफ यानी बरसात की शुरुआत, जून से जुलाई का महीना। जायद यानी गर्मी की शुरुआत, फरवरी से मार्च का महीना। किसान भाइयों, अब आपको पता चल गया होगा रबी, खरीफ एवं जायद का सही समय क्या है। अगर इसका सही समय आपको पहले से पता था तो कमेंट में ज़रूर बताएं। अभी हम जानकारी दे रहे हैं खरीफ यानी बरसात के मक्के के बारे में, जिसकी बुआई हम जून जुलाई के महीने में करने वाले हैं। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे मक्का के हाइब्रिड प्रजाति के बारे में, जो सबसे ज़्यादा पैदावार देती है। नंबर एक पे हमने रखा है किसान भाइयों पायोनियर का पी चौंतीस जीरो एक, सौ दिन से एक सौ दस दिन की वैरायटी है। नंबर दो पे पायनियर कंपनी का ही पी पैंतीस जीरो एक, सौ से एक सौ दस दिन की वैरायटी है। नंबर तीन पे किसान भाइयों हमने रखा है वी एन आर का बयालीस छब्बीस, नब्बे से सौ दिन की वैरायटी है। नंबर चार पर है श्रीकर का इक्यासी निन्यानवे, नब्बे से पंचानवे दिन की वैरायटी है। नंबर पाँच पे है श्रीकर का बीस उन्यासी, अस्सी से पचासी दिन की वैरायटी है। मक्के की ये किस्म अपने खेत में लगाकर आप अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। बीज की मात्रा, एक एकड़ मक्का की बुआई के लिए चार किलो हाइब्रिड बीज पर्याप्त होता है। बीज का उपचार, बीज की बुआई करने से पहले किसी फफूंदनाशक दवा से, जैसे थायरम या एग्रोसिन या कार्बेंडाजिम से बीज का उपचार अवश्य किसान भाइयों कर लेना चाहिए। एक किलो बीज के लिए पाँच से दस ग्राम की मात्रा पर्याप्त होती है। किसान भाइयों, अब बात करते हैं बुआई के तरीके का। लाइन से लाइन की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी को इस प्रकार से रखते हैं। शीघ्र पकने वाला मक्का जो होता है किसान भाइयों, इसको आप समझिएगा। जो मक्का कम दिन का होता है उसकी कतार से कतार की दूरी 60 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 20 सेंटीमीटर होनी चाहिए। जो मक्का मध्यम दिन का होता है या ज़्यादा दिन का होता है उसकी किसान भाइयों कतार से कतार की दूरी 75 सेंटीमीटर और पौधे से पौधे की दूरी 25 सेंटीमीटर रखनी चाहिए।
उर्वरक की मात्रा। किसान भाइयों, अगर हम उर्वरक की बात करें तो बेसल डोज में यानी अंतिम जुताई के समय एक एकड़ में 50 केजी डीएपी, 30 केजी पोटास के साथ 20 किलोग्राम यूरिया का प्रयोग करना चाहिए। बुआई के 20 दिन बाद पहली टॉप ड्रेसिंग में यूरिया 25 किलोग्राम और जिंक सल्फेट 5 किलोग्राम का प्रयोग करना चाहिए। बुआई से 50 दिन के बाद 25 किलोग्राम यूरिया और 4 किलोग्राम जिंक सल्फेट के साथ 100 ग्राम बोरान का प्रयोग पौधों की जड़ों में करना चाहिए। ये रही उर्वरक की बात। किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं मक्का में लगने वाले रोग के बारे में। मक्का में लगने वाले प्रमुख रोग नंबर एक, डाउनी मिल्ड्यू। मक्का की बुआई के दो से तीन सप्ताह के बाद यह रोग आपके मक्का में दिखाई देने लगता है। इसमें पत्तियों की धारियां पड़ जाती हैं, प्रभावित हिस्सा रुई जैसा नजर आता है, पौधे की बढ़वार रुक जाती है। इसके उपचार के लिए कौन सी दवा का इस्तेमाल करें तो किसान भाइयों, डाइथेमियम 45 जो कि आप बड़ी प्रचलित दवा है, आप इसके बारे में जानते भी होंगे, का तीन से चार बार आप छिड़काव कर दें। नंबर दो पे किसान भाइयों, जो रोग का हमने चयन किया है वो है झुलसा रोग। मक्का की पत्तियों में नाव के आकार के भूरे धब्बे बनते हैं। रोग के इस रोग में नीचे की पत्तियों से बढ़कर ऊपर की पत्तियों की तरफ फैलता है और नीचे की पत्तियां झुलसा के कारण पूरी तरह से सूख जाती हैं। किसान भाइयों, इसके उपचार के लिए रोग के लक्षण दिखते ही जिनेव का 0.12 परसेंट के घोल का छिड़काव कर देना चाहिए, जिससे कि ये समस्या दूर हो जाती है। नंबर तीन पे है तना सड़न गलन रोग। ये बहुत खतरनाक रोग होता है किसान भाइयों। मक्का में लगने वाला तना सड़न रोग किसान भाइयों, पौधे की निचली गांठ से संक्रमण प्रारंभ होता है और पौधे के सड़े भाग से गंध आने लगती है। पौधे की पत्तियां पीली होकर सूख जाती हैं और पौधा कमजोर होकर गिर जाता है और आपका पूरा का पूरा फसल चौपट हो जाती है। अगर इसके उपचार की बात करें किसान भाइयों, तो 150 ग्राम केप्टान को 100 लीटर पानी में घोलकर जड़ों पर डालना चाहिए, तो इसका पूर्ण आपको इलाज मिल जाता है। किसान भाइयों, अब हम बात करेंगे मक्का की उपज के बारे में, लेकिन उससे पहले आपसे एक प्रश्न है। किसान भाइयों, आपसे प्रश्न यह है कि भारत के किस राज्य में मक्का की सर्वाधिक बुआई होती है? किसान भाइयों, कमेंट में इसे जरूर बताइएगा, आपके उत्तर का इंतजार रहेगा। अब बात करते हैं उपज के बारे में। वैसे तो हाइब्रिड बीज एक एकड़ में 25 से 30 कुंटल की पैदावार दाना निकालने पर दे देता है, पैदावार मक्का की किस्म पर भी आधारित है। किसान भाइयों, जिस प्रकार का आप मक्का लगाएंगे, कौन सी वैरायटी है, पैदावार उससे कम और ज़्यादा भी हो सकता है। अगर आपको इस प्रकार की वैरायटी के बारे में जानकारी लेना है तो आप कमेंट करेंगे और आपके कमेंट में ही हम आपको बता देंगे कि आप किस प्रकार के मक्के को लगाएंगे तो किस प्रकार की आपको उपज मिलेगी। किसान भाइयों, ये रही मक्के की बरसात में खेती। ये जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाली और जानकारियां आप तक पहुंच सकें। आप सभी का पंकज तिवारी का नमस्कार, धन्यवाद।